Hey everyone, welcome back to my Sunday cooking blog. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी राजस्थान की मोस्ट फेमस ghevar की रेसिपी। इसे बनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, बट अगर आप पूरी टिप और tricks के साथ बनाएंगे ना तो एकदम मार्केट स्टाइल जालीदार बहुत ही टेस्टी अमेजिंग बन के तैयार होगा। तो चलिए फिर इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे बनानी है चाशनी। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ली है एक कप भर के चीनी, साथ में ही डालेंगे यहाँ पे आधा कप भर के पानी। वैसे आप यहाँ पे एक कप चीनी और एक कप पानी का भी यूज़ कर सकते हैं, बट अगर पानी की मात्रा आधी रखेंगे तो हमारी चाशनी जल्दी से बन के तैयार हो जाएगी। अब इसे पकने के लिए गैस पे रख देंगे और दूसरी गैस पे मैंने रखी है एक कढ़ाई और उसमें हम लेंगे एक लीटर भर के दूध, क्योंकि इस दूध से हम बनाएंगे रबड़ी। तो यहाँ पे रबड़ी बनाने के भी मैं आपको दो तरीके बताऊंगी। तो अगर आपके पास दूध कम हो तो आपको कैसे बनाना है और अगर दूध भरपूर मात्रा में है तो कैसे बनाना है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम दो से तीन चम्मच भर के चीनी ऐड करेंगे और थोड़ा सा इलायची पाउडर। तो इधर दूसरी साइड चीनी भी बढ़िया से इसमें डिज़ोल्व हो गई है और जो हमारी चाशनी है ना वो थोड़ी सी चिपचिपी हो गई है। तो यहाँ पे आपको चाशनी कैसी बनानी है ये भी बहुत ध्यान रखना है। तो जैसे हम रसगुल्लों के लिए बनाते हैं ना, उससे आपको थोड़ी सी और पकाना है, मतलब जैसे कि एक तार आने वाला हो बट आया ना हो, बस इतनी आपको चिपचिपी रखनी है। और साथ में ही अच्छे फ्लेवर के लिए इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे। अब साथ में ही यहाँ पे एक चम्मच नींबू का रस ऐड कर देंगे। इससे क्या होगा, इसमें क्रिस्टल नहीं पड़ेंगे। अब बढ़िया से मिक्स करें और ढक के साइड में रख दें। गैस की फ्लेम को बंद कर दें क्योंकि चाशनी हमारी तैयार है। अब यहाँ पे दूसरी साइड मैंने थोड़ा सा दूध ले लिया है और उसमें दो चम्मच भर के मिल्क पाउडर और दो चम्मच भर के मैंने ऐड किया है कस्टर्ड पाउडर, क्योंकि आज मैं बनाने वाली हूँ कस्टर्ड रबड़ी, इसीलिए इसका यूज़ कर रही हूँ। इसे डालने से दो फ़ायदे होंगे, एक तो हमारी रबड़ी का कलर बहुत अच्छा आएगा, टेस्ट बहुत बढ़ जाएगा, साथ में ही बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाएगी। बट अगर आप कस्टर्ड रबड़ी नहीं बनाना चाहते हैं तो आप इसे सिंपल तरह से बना सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास दूध कम है और आपको सिंपल रबड़ी बनानी है तो आप ब्रेड लीजिए वाइट वाली, उनकी साइड की किनारी को कट कर दीजिए और ग्राइंडिंग जार में डाल के उसे बढ़िया से चर्न कर लीजिए और उसका जो पाउडर है ना ब्रेड वाला, वो आप धीरे धीरे करके दूध में डाल दीजिए। इससे क्या होगा, रबड़ी बहुत जल्दी बन जाएगी और कम दूध में बन के तैयार हो जाएगी। तो चलिए यहाँ पे रबड़ी और चाशनी दोनों ही बन गई हैं। अब बारी आती है बैटर बनाने की। तो बैटर बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है देसी घी, साथ में ही ले लिया है एक ग्राइंडिंग जार। तो यहाँ पे खाने वाली चम्मच से नाप के चार चम्मच हम देसी घी ऐड करेंगे और साथ में ही डालेंगे यहाँ पे चार से पाँच टुकड़े बर्फ़ के और दोनों को ढक्कन लगा के बढ़िया से ब्लेंड कर लेंगे। वैसे हलवाई वगैरह ना ये प्रोसेस हाथ से करते हैं, लेकिन हाथ से करने में ना बहुत ज़्यादा समय लग जाएगा। तो यहाँ पे फटाफट वाला आपको तरीका बता रही हूँ। यहाँ पे आपको दोनों चीज़ें ग्राइंडिंग जार में डालनी है और एक दो मिनट के लिए बढ़िया से चर्न कर लेंगे और वापस से ढक्कन खोलेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमने घी डाला था ना, वो एकदम मक्खन की फॉर्म में आने लगा है। उसके बाद वापस से ढक्कन बंद करेंगे और फिर इसे एक दो सेकंड के लिए चला लेंगे। बस इसी तरह आपको एक दो बार मिक्सी को अच्छे से चलाना है और जब घी जो है बिल्कुल मक्खन के फॉर्म में आ जाएगा, तब इसमें हम डालेंगे आधा कप भर के बिल्कुल ठंडा दूध। और दूध डालने के बाद दोबारा से इसे बंद कीजिए और अच्छे से चला लीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो देसी घी है वो बिल्कुल मक्खन की तरह एकदम सॉफ्ट हो गया है। तो अब इसके बाद दूध ऐड कर देंगे और वापस से ढक्कन बंद करके चला लेंगे। तो यहाँ पे ना आपको सभी चीज़ें मैं थोड़ा जल्दी बता रही हूँ क्योंकि अगर डिटेल में बताने बैठूँगी तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो बस आपको ना वीडियो पूरी एंड तक देखना है, अच्छे से समझना है और उसके बाद आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बिल्कुल बढ़िया एक ही बार में परफेक्ट बन के तैयार होगा आपका ghewar. तो यहाँ पे देखिए कप से नाप के एक कप भर के मैंने मैदा ले ली है और मैदा को बढ़िया से छान लेना है। उसके बाद इसमें थोड़ी थोड़ी मैदा ऐड करते जाएँगे और ढक्कन बंद करके इसे चलाते जाएँगे। आपको सारी मैदा एक बार में नहीं डालनी है, दो से तीन चम्मच मैदा एक बार में डालिए और जब अगर आपको ज़रूरत लगे तो वहाँ पे डालिए ठंडा पानी। आपको यहाँ पे नॉर्मल पानी यूज़ नहीं करना है, बिल्कुल ठंडा चिल्ड पानी यूज़ करना है। तो देखिए इस तरह इसका बैटर बनता जाएगा एकदम स्मूथ लम्स फ्री। तो यहाँ पे दो तीन बार मैं मैदा ऐड कर चुकी हूँ। बस इसी तरह सारी मैदा हम धीरे धीरे इसमें डालते जाएँगे और ज़रूरत के हिसाब से इसमें पानी ऐड करते जाएँगे। बस आपको ध्यान इतना रखना है कि जो ये बैटर बनना है ना, ये पूरी तरह से ठंडा रहना चाहिए, गर्म बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सारी मैदा मैंने इसमें ऐड कर दी है और अब आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, एकदम स्मूथ क्रीमी बन के तैयार है। अब लास्ट में इसमें डालेंगे एक चम्मच भर के बेसन। तो ये कुछ हलवाई की ट्रिक्स हैं जिनके साथ अगर आप ghewar बना के तैयार करेंगे तो बिल्कुल मार्केट जैसा जालीदार बनेगा। साथ में ही डालेंगे एक चम्मच नींबू का रस और वापस से डालेंगे थोड़ा सा पानी और ढक्कन लगा के दोबारा से इसे चर्न कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा जो बैटर है ghewar वाला वो बन के बिल्कुल तैयार है। अगर आप इसे हाथ से बनाते ना तो आपको काफ़ी समय लग जाता, बट मिक्सी में बहुत ही आसानी से बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। अब इसे निकालेंगे और एक बड़े से बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। बट ये अभी काफ़ी गाढ़ा है, इसे हमें पतला करना है और ठंडा भी रखना है, तो इसलिए मैंने इसमें डाल दिए हैं आइस क्यूब्स। साथ में ही डालेंगे बिल्कुल ठंडा ठंडा पानी और इसे बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर लें और इसका एक रनी बैटर बना के आपको तैयार करना है।
तो यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ चमचे से इतना पतला आपको बैटर रखना है, गाढ़ा बिल्कुल भी नहीं रखना है। उसके बाद आप क्या करें, आधे बैटर को उठा के आप रख दें फ्रिज में, जिससे कि वो ठंडा बना रहे। और जितने का यूज़ आपको करना है ना, उतना आप भर लें एक इस तरह की बोतल में। अगर आपके पास इस तरह की बोतल ना हो तो आप कोई भी पेप्सी की बोतल ले लीजिए और उसके ढक्कन में ना एक बड़ा सा छेद कर लीजिए आगे। तो कुछ ही दिनों में सावन शुरू होने वाले हैं, रक्षाबंधन और तीज भी आने वाला है। तो ऐसे मौक़ों पे ना आप इसे घर पे बहुत ही आसान तरीके से बना सकते हैं, क्योंकि मार्केट में ghevar बहुत ही महंगे मिलते हैं। कम से कम डेढ़ सौ से दो सौ रुपये का एक पीस मिलता है और इतने में तो आप घर पे ढेर सारे ghevar बना के तैयार कर सकते हैं। बस आपको इनकी ना थोड़ी सी टिप और tricks पता होनी चाहिए। तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे पैन में मैंने रख लिया है घी और जैसे ही घी बढ़िया से गर्म हो जाएगा ना तो हम थोड़ी ऊपर से बैटर को इस तरह डालेंगे। आपको एक साथ ज़्यादा बैटर यूज़ नहीं करना है, थोड़ा थोड़ा डालते जाइए और जैसे ही टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन हो जाए तब दोबारा से आप बैटर इसमें डाल दीजिए। और आपको गैस की फ्लेम बिल्कुल हाई रखनी है, मीडियम टू लो बिल्कुल भी नहीं करनी है। तो बस इसी तरह आपको बैटर डालते जाना है और इसे बनाते जाना है। जब आपको लगे इस पर एक मोटी सी लेयर आ गई है तब इस तरह बीच में होल कर दीजिए। तो यहाँ पे ना होल करने के लिए मैंने बेलन ले लिया है और उसी से सेंटर में होल कर दिया है। अब आपको क्या करना है, जो आपने होल किया है ना उसी में आपको बैटर डालते जाना है और आपको इसे जितना मोटा या जितना पतला बनाना है उसी के अकॉर्डिंग आप इसमें बैटर डालते जाइए और इसमें थिकनेस अपने आप आ जाएगी। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा एक ghevar बन के तैयार है और बस इसी तरह मैं आपको दूसरा भी बना के दिखाती हूँ। तो अब मैं आपको दिखा रही हूँ कढ़ाई में। अगर आपके पास इस तरह पैन ना हो तो आप बहुत इजीली इसी तरह कढ़ाई में भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप अभी तक मेरी वीडियो देख रहे हैं मींस आपको वीडियो अच्छी लग रही है, और अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है, आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और एक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। साथ में ही अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमने कढ़ाई में बनाया है वो भी परफेक्टली बन गया है। बस इसे भी अब चाकू की मदद से निकाल के हम छलनी पे रख लेंगे। छलनी पे रखने से ये फ़ायदा होगा, इसमें एक्स्ट्रा जो भी ऑयल होगा ना वो नीचे टपक जाएगा। और इस तरह आप पहले सारे ghevar बना के रख लें और उसके बाद हम इसके ऊपर चाशनी अप्लाई करेंगे। तो देखा आपने इसे बनाना कितना ज़्यादा इजी है और आप यहाँ पे देख सकते हैं एकदम परफेक्ट जाली आई है, बिल्कुल मार्केट जैसे। तो अगर आपने भी कभी ghevar ट्राई नहीं किया है तो आप इस वीडियो को पूरी एंड तक देखें, अच्छे से सभी चीज़ें समझें जो मैंने आपको बताई हैं। मेन इसमें यही होता है कि बैटर आपको बिल्कुल ठंडा रखना है और एकदम गर्मा गर्म तेल में इसे डालना है, इससे ही बढ़िया एकदम परफेक्ट जाली आती है। तो चलिए अब आती है बारी चाशनी डालने की। तो यहाँ पे चाशनी थोड़ी सी ठंडी हो गई थी, मैंने इसे थोड़ा सा गुनगुना कर लिया है। अब इस तरह बढ़िया से इस पर चाशनी डाल देंगे चारों तरफ, जिससे कि बढ़िया से मीठा हो जाए।
बहुत से लोग तो इसे ऐसे ही खाना पसंद करते हैं चाशनी के साथ और बहुत से लोगों को ये रबड़ी के साथ पसंद आता है। आप लोगों को किस तरह पसंद है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं रबड़ी भी बहुत बढ़िया से ठंडी हो गई है और एकदम गाढ़ी हो गई है। अब इसके बाद बढ़िया से इस पर रबड़ी अप्लाई कर देंगे। तो यहाँ पे ना चारों तरफ अच्छे से रबड़ी लगाएंगे जिससे खाने में इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आएगा। और अच्छे से रबड़ी लगाने के बाद यहाँ पे आप काजू, पिस्ता, बादाम इनकी कतरन को काट के रख लें और ऊपर से इसे सजा दें। एकदम मार्केट जैसा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी जालीदार बन के तैयार होगा फ्रेंड्स। तो अगर आपने कभी भी घर पर ghevar नहीं बनाया है ना तो एक बार ज़रूर बना कर देखिए। और एक कप मैदे से यहाँ पे मेरे चार ghevar बन गए थे। एक बच्चों ने ऐसे ही खा लिया तो यहाँ पे तीन मैं आपको दिखा रही हूँ और तीनों ही बिल्कुल परफेक्ट बने हैं। चाहे तो आप इसे पैन में बनाएं या फिर कढ़ाई में, बस आपको कुछ ही चीज़ों का ध्यान रखना है और उसके बाद एकदम परफेक्ट आपका ghevar बन के तैयार हो जाएगा। और अगर इन्हीं ghevar को आप मार्केट में लेने जाएंगे तो ये बहुत ही महंगे मिलते हैं और ख़ास तौर पे इसी मौसम में ये बनाए जाते हैं। मतलब जब sawan का महीना आता है तभी ये हर जगह मिलते हैं और हमारे यहाँ तो sawan में इन्हें खाना बहुत शुभ माना जाता है। तो sawan में हर घर में ghevar बनाए जाते हैं और खाए जाते हैं। तो अगर आपने अभी तक घर में ghevar कभी नहीं बनाया है तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। अगर आपको डर लगता है ghevar बनाने में, आपको लगता है कि अच्छे से आप नहीं बना पाएंगे, तब भी आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, पहला ghevar आपका ख़राब हो जाएगा, पर बाकी ghevar आपके हंड्रेड वन परसेंट अच्छे बन के तैयार होंगे। क्योंकि कहते हैं ना, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो आप भी ट्राई कीजिएगा घर पे ghevar बनाने की। I am sure आप भी बहुत बढ़िया से एकदम परफेक्ट इसे बना पाएंगे। और फ्रेंड्स, आपको आज की ये ghevar की वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ आप इस तरह ghevar बना के अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव्स को गिफ्ट भी कर सकते हैं। बहुत ही बढ़िया लगते हैं खाने में फ्रेंड्स, तो एक बार आप ज़रूर बनाइएगा। और यहाँ पे देखिए मैंने तीनों ghevar को इसी तरह से डेकोरेट कर लिया है, मतलब नीचे चाशनी लगा ली है, ऊपर से रबड़ी और फिर ड्राई फ्रूट्स। और इन्हें देखकर और खाकर कोई भी नहीं बताएगा कि आपने इन्हें घर पे बना के तैयार किया है। तो I am sure friends आपको आज के वीडियो ज़रूर ज़रूर पसंद आई होगी। मैं आप लोगों से दोबारा से रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ में ही अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब करना हमेशा फ्री होता है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं आपसे मिलती हूँ इसी तरह की एक और नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.